नमस्कार, आज मैं आपको बताऊंगी छोटे पीस में से हैवी चेस्ट का Blouse हम कैसे बनाएं। तो देखिए, जब हमारा साड़ी का कपड़ा छोटा आता है तो उसमें से हम Blouse कैसे कटिंग करें, बहुत दिक्कत आती है और बहुत कमेंटें भी आती हैं कि हम छोटे कपड़े में से Blouse को कैसे बनाएं। तो देखिए, यहाँ पे हमारी जो चौड़ाई वो कम है, ये छोटा पीस है और यहाँ पे लेस लगी हुई है, तो इसको भी हमें कैसे लगाना है। तो सबसे पहले देखिए अस्तर की कटिंग करना है। अब देखिए यहाँ पे हमारा ये अस्तर है वो भी कम है और ये नाप का Blouse है। तो देखिए यहाँ पे इस कपड़े में से कोई भी बनाने के लिए Blouse को तैयार नहीं था, क्योंकि जो कस्टमर था वो बोल रहा था कि दीदी आप ही बना सकते हैं हमारा Blouse, क्योंकि ये कपड़ा कम है। तो मैंने कहा देखिए मैं कोशिश करती हूँ, क्योंकि पहले भी मैंने उसके Blouse बनाए थे तो छोटे कपड़े थे उसी में से बनाए। तो यहाँ पे देखिए अच्छे से हम Blouse को रख लेंगे और इसके बाद देखिए हमें ऐसे चेस्ट का नाप लेना है। तो यहाँ पे इसकी जो आगे का पल्ला 18 इंच है तो पीछे का भी 18 है, तो 36 चेस्ट हो गई। तो हमें ये दो नाप तो लेने ही लेने हैं, चेस्ट और पीछे की लंबाई। यहाँ पे लंबाई है वो है 13 इंच। तो यहाँ पे देखिए हमें पहले 18 इंच पे एक निशान लगाना है, ये हमारा आगे का और पीछे का दोनों पल्लर हो जाएगा। और यहाँ पे हमें सिलाई के लिए कपड़ा लेना है 2 इंच। अब देखिए यहाँ पे हमने 2 इंच लिया है कपड़ा, जो हम दोनों साइड एक एक इंच कपड़े को दबाएंगे, क्योंकि ये कपड़ा कम है तो हमने ज़्यादा कपड़ा नहीं लिया है। अब हमें इस तरीके से छोटा बड़ा करना है कपड़े को। अब देखिए हमारे पीछे की लंबाई 13 इंच है तो हम यहाँ पे 14 इंच लेंगे इस तरीके से, और 1.5 इंच लेंगे आगे का पल्ला बड़ा। अब यहाँ पे हम ऐसे करके ऐसे रखना है हमें और इसको हमें ऐसे रखना है। तो यहाँ पे देखिए हम गले को डीप बनाएंगे तो 5 इंच के हम शोल्डर ले रहे हैं। आरुमल लेंगे वो लेंगे हम 5.5 इंच। यहाँ पे ऐसे चौकुटा, उसके बाद गोलाई। गले की चौड़ाई हम यहाँ पे 2 इंच लेंगे। गले की लंबाई हम यहाँ पे 6 इंच। और इसके बाद देखिए हमें ऐसे गोलाई का निशान लगाना। अब हमें आरुमल और गले का कटिंग करना है। ये जो बंद वाली साइड है यहाँ पे हमें गले का निशान लगाना है और जो खुले वाली पल्लर है यहाँ पे हमें आरुमल का कटिंग करना है। ये हमारा आगे का और ये पीछे का है। और यहाँ पे हमें आरुमल का कटिंग करना है आधा इंच।
और ये जुड़ा हुआ है, इसको भी कटिंग करेंगे। अब देखिए यहाँ पे हमें तीरे का निशान लगाना है तेरह इंच पे, एकदम सीधा। उसके बाद एक इंच हम यहाँ पे लेंगे और इसको हमें ऐसे करके जोड़ना है। अब यहाँ पे हमें टक्स का निशान लगाना है नौ इंच पे। अब इसके बाद जो भी हमारा फिटिंग का कपड़ा है वो निकालेंगे। तो नौ इंच है हमारा फिटिंग का कपड़ा। सबसे पहले हम तीरे का कटिंग करेंगे। अब देखिए हमें एक कपड़े को इस तरीके से ऐसे करना है, यहाँ तलक है, यहाँ तलक है हमारा फिटिंग का जो कपड़ा, बाकी जो हमारा ये निशान लगा हुआ है वो हमारा सिलाई में जाएगा। तो यहाँ पे हम नीचे की प्लेट का निशान लगाएंगे ऐसे करके। अब हमें दो दो इंच की दूरी रखनी है यहाँ पे प्लेटों में। कैंची का कट लगाएंगे और ये तीरा है। अब देखिए अस्तर का कपड़ा है जो चौड़ाई में वो है हमारा पंद्रह इंच। तो यहाँ पे हमें इसको ऐसे करना है इस तरीके से, क्योंकि हमें कपड़े की चौड़ाई लेनी है नौ इंच। ये यहाँ पे नौ इंच होना चाहिए। अब हमें कटिंग का निशान लगाना है, तीन इंच लेंगे हम यहाँ पे। इसको देखिए हमें ऊपर की साइड लेके जाना है इस तरीके से। तो देखिए गोलाई में कटिंग करना है हमें बाजू का। अगर आप पे बाजू की कटिंग और स्टिचिंग नहीं आती है तो ऊपर आप आई बटन पे क्लिक करके देख लें बाजू की कटिंग और स्टिचिंग। मैंने बहुत आसान और सरल तरीके से हर साइज की बाजू की कटिंग और स्टिचिंग बताई है। तो यहाँ पे देखिए जो हमारा ये कटिंग का कपड़ा बचा हुआ है इसको हम ऐसे रखेंगे और इसको जोड़ देंगे, क्योंकि हमारे कपड़े की जो चौड़ाई है वो कम है। देखिए इसको ऐसे रख के हमें सिलाई लगानी है। तो ये हमारी बाजू भी निकल आई चौड़ाई में। अब देखिए कितनी चौड़ाई है इसकी, अठारह इंच, अठारह इंच की चौड़ाई। अब देखिए कम कपड़ा है तो हमें कैसे निकालनी है बाजू। तो सबसे पहले हम कपड़े को डबल रखेंगे, इसको हमें ऐसे रखना है। अब देखिए यहाँ पे गले की लंबाई हम रखेंगे नौ इंच और गोलाई में कटिंग करना है हमें। पीछे जो प्लेट डालते हैं वो हम शोल्डर से इस तरीके से निशान लगाएंगे। ये हमारा पीछे का है और यहाँ पे जुड़ा हुआ है, इसको अलग करेंगे।
और यहाँ पे तीरा है, इसको ऐसे, ये तीरा है नीचे का, और ये लेस है ना, इसको निकालेंगे। अब इसको देखिए ऐसे डबल करना है इस तरीके से। अब देखिए हमें ये बाजू को ऐसे रखना है। अगर आप चाहें तो इसको ऐसे करके भी निकाल सकते हैं, ऐसे करके इस तरीके से रख लें और इसको ऐसे रख लें। तो देखिए यहाँ पे थोड़ी चौड़ाई कम हो रही है, लेकिन आपको पाइपिंग के लिए भी कपड़ा मिल रहा है यहाँ पे। यहाँ पे हमारे पास ये दो पट्टियां हैं, तो इस तरीके से हमें ऐसे रखना है। जो हमारा ये अस्तर का टुकड़ा है वो इसको हम ऐसे जोड़ेंगे ना, तो यहाँ पे भी एक टुकड़ा जोड़ेंगे, क्योंकि हमें गले के लिए भी कपड़ा चाहिए ना, पाइपिंग के लिए। पाइपिंग के लिए हमने ये कपड़ा बचाया है, तो यहाँ पे हम एक टुकड़े को जोड़ेंगे। तो यहाँ पे हमारे पास ये गले का जो कपड़ा बचा हुआ है इसको हम ऐसे करके रखेंगे इस तरीके से। पहले इसको जोड़ेंगे, जो हमारा साड़ी का कपड़ा है ना, इसको जोड़ना है हमें। उसके बाद हम अस्तर वाले को जोड़ेंगे यहाँ पे इस तरीके से, फिर हम बाजू को जोड़ेंगे। तो देखिए जैसे मैंने आपको बताया, बाजू की कटिंग और स्टिचिंग अगर आप पे नहीं आती है तो ऊपर आप आई बटन पे क्लिक करके देख लें, कम से कम कपड़े में से बाजू कैसे निकालें। तो आशा करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी है। अच्छी लगी है तो प्लीज मेरी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। कुछ पूछना है या सीखना है तो नीचे कमेंट जरूर कीजिए। जो नए लोग हैं, जो वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।